नमस्कारों और इस वक्त हम आपको बता दे बदरिनाथ मंगलोर उप्चिनाओ की मदगर्ना जारी है छे राउंड की मदगर्ना पूरी हो चुकी है बदरिनाथ में कॉंग्रेस उमिद्वार आगे हैं लगपत सिंग बुटोला 1935 वोट से आगे चल रहे हैं मंगलोर में भी 1936 वोट से आगे चल रहे हैं यानि जो दोनों सीटे हैं यानि की बदरिनाथ और मंगलोर दोनों जगा पर इस वक्त कॉंग्रेस बढ़त बनाए हुए हैं बदगर्ना जारी है उप्चिनाओ की छे राउंड की बदगर्ना हो गई हैं बदरिनाथ में कॉंग्रेस उमिद्व पुलकित अगर हरिद्वार की बात की जाए यहां पर कितने राउंड अब तक हो चुकी है गिनिती कितने राउंड की और बताये चारा कि दोनों सीटों पर कॉंग्रेस आगे है यानि कि अभी तो फिलहाल दूर दूर तक कोई टकर में दिखाई नहीं दे रहा और कितने रा जानि राउंड तक लगातार आगे बने हुए हैं और अच्छी खासी लीड के साथ आगे चल रहे हैं हाला कि छटे और साथे राउंड में यह अंतर जरूर देखा गया है कि जो उनकी जो लीड है वो कम हुई है पिछले राउंड में जो उनकी लीड जहां साथे साथ आठ वोटों की थी अभी वो लीड उनकी अचानक से कम होकर लगबख साड़े चारह जार वोटों की हो रहे गई है लेकि यह अभी भी अच्छा खासा अंतर बना हुआ है इसके लावा एक और छटे राउंड के बाद एक और बदलावाया है कि जो लगाता बाश्ता के जो प्रत प्रतिवी नजर आ रही है अब जो टक्कर चल रही थी अभी तक वो कॉंग्रेस और बस्पा के बीच में चल रही है लेकिन अब सीदे तो राउंड खत्म होने में और कितना वक्त लग सकता है और नतीजे पूरी तरह से कब तक आगा सते हैं इस तरह से पांचवा राउंड जब खतम हुआ तो उसके बाद जो वोटों की जो गिंती है उसकी काफी तेज यहां पर बढ़ गई है और जो तीन राउंड अभी रह गए हैं आठ नो और दस राउंड रह गए हैं उमी जदाई जाजिए कि लगबग एक गंटे में पूरी तरह से नतीजे सामने आ जाएं कॉंग्रेस के लिए नितिन सेंवाल यहां से जुड़े हुए हैं नितिन अब तक कितने राउंड की गिनिती हो चुकी है फिलाल इस्तिती क्या है क्योंकि जो खबर मिल रहे हैं वो कॉंग्रेस के लिए काफी सुकत खबर है कॉंग्रेस पर्टियासी जो लगपर सिंग करना और रहे हैं यानि कि कॉंग्रेस पर्टियासी लगातार प्रटेक राउंड में लीज करते जा रहे हैं हाला कि कुछ जगों पर देखा था कि भास्ता को फोड़ी इसी रहा जरूर नहीं लेकिन बाकि कोई भी ऐसा मूँच नहीं दिकराया जाता है कि बीजिदी को हो चुके कहीं आट राउंड गिनेती हो चुकी है और बहुत जल्दी नतीजे भी आने की संभावना जताए जा रही है